नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वर्ल्ड इंडिया और आपके साथ मैं हूँ साक्षी पांडेग और फिर से आपका स्वागत है बॉलिवुड गपशप में शुरुबात करते हैं अपने स्टाइल को लेकर आए दन सुर्ख्यों में रहने वाले रनवीर सिंग से और अपने क्यूटनिस से सभी के दिलों पर राज करने वाली आलया भट से इन दुनों इनकी आने वाले फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहारी की शूटिंग शुरू हो अपने सोशल मीडिया पर सांझा की आईए आपको दिखाते हैं वो तस्वीर हैं और साथ ही आपको बताते हैं कि इस फिल्म में क्या है खास बॉलिवुट फिल्म डिरेक्टर करन जोहर अपनी अगली फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी से निर्देशन में वापिस सा रहे हैं हाली में उन्होंने फिल्म के सेट से एक बीटीएस फोटो भी शेयर की है करन ने अपने इंस्सेग्राम अकाउंट से फिल्म के क्रू की एक तस्वीर पोस्ट की है जिसमें कुछ लोग सेट पर बिजी नजर आ रहे हैं वे जिस सीन को शूट कर रहे थे वो घर के अंदर फिल्माया जा रहा था उन्होंने फोटो के साथ काप्शन दिया है शूट लाइफ रौकी और रानी की प्रेम कहानी फिल्म रौकी और रानी की प्रेम कहानी में रनवीर सिंग, आलिया भर्ट, धरमेंद्र, जया बच्चन और शबाना आजमी जैसे आक्टर काम कर रहे हैं फिल्म इशुता मोहित्रा, शिशांग खैतान और सुमित रौय ने मिलकर लिखी है ये फिल्म 2022 में रिलीज होगी फिल्म में धरमेंद्रो और जया बच्चन रनवीर की फैमिली का हिस्सा है जबकि शबाना आजमी आलिया भट के परिवार की मेंबर है ख़वर है कि आलिया और रनवीर अपनी सबकमिंग फिल्म के गानी की शूटिंग रूस में करेंगे विजल्द ही मौसको के लिए भी रवाना होंगे तो जब से फिल्म रॉकी और रानी की फ्रेम कहानी की शूटिंग की खबरे सामने आई हैं रनवीर और आलिया के फैंस के एक्साइटमेंट काफी जादा बढ़ गई है अब बात करते हैं सोशल मीडिया पर अपनी पिक्चर से तहलका मचाने वाली हिना खान की हिना खान जल्दी अपने फैंस को एक धमाकेदार सर्प्राइज देने वाली है हिना खान और अंगत बेदी जल्दी एक म्यूजिक एल्बम वे साथ नजर आएंगे आए आपको दिखाते हैं हिना खान और अंगत बेदी की आने वाली म्यूजिक विडियो की कुछ बिहाइंड दे सीन्स और साथ ही बताते हैं म्यूजिक विडियो की रिलीज डेट हिना खान और अंगत बेदी की आने वाली म्यूजिक विडियो मैं भी बरबाद की कुछ बिहाइंड दसीन फोटो सामने आई है अंगत की गर्दन पर जहां कुछ टाटू नजर आ रहे हैं तो वहीं हिना खान का नया गेटप एकदम अलग है उनका ऐसा अंदाज जिसे पहले नहीं देखा गया है इना खान और अंगत बेदी का सौंग मैं भी बरबाद 23 सितंबर को सारे गामा के यूट्यूब चानल और प्रमुख म्यूजिक OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज होगा लेकिन फैन्स की एकसाइटमेंट को दोगिना कर दिया है अंगत बेदी की नई पोस्ट ने अपनी रिसन पोस्ट में अंगत ने इस विडियो सौंग से दो फोटो शेयर किये हैं जिसे देख फैन्स की एकसाइटमेंट सातवे आसमान पर है इसमें दोनों के बीच का intense romance सभी को आकर्शित कर रहा है फोटो में अंगद और हिना एक दूसरे को पकड़े हुए हैं और एक दूसरे के बेहद करीब नज़र आ रहे हैं अब बात उन आक्टर्स की जो अपनी fitness routine को लेकर अक्सर चर्शा में हैं आजकल हर कोई health conscious है साथ ही social media पर fat to fit की transformation journey भी social media पर share करते हैं विलाल आपको दिखाते हैं वो आक्टर्स जिन्होंने intense training और healthy eating habits से अपनी body को completely transform कर लिया शुडवात करते हैं अरशद वार्सी से जिन्होंने हाली में अपनी ये तस्वीर social media पर साजहा की ऐसा नहीं है कि अरशद इस fat to fit transformation journey में अकेले हैं ऐसे और भी कई actors हैं जिन्होंने कड़ी मेहनत से खुद को पूरी तरह बडल डाला आईए देखते हैं कौन हैं वो actors आप देख सकते हैं अरशद इस तस्वीर में किसी wrestler से कम नहीं लग रहे हैं उन्होंने अपनी एक पुरानी तस्वीर के साथ इसे share किया है इसमें वो अपनी biceps flaunt करते हुए दिख रहे हैं खास बात ये है कि अरशद की इस तस्वीर को wrestler और actor जॉन सीना ने भी शेयर किया है हाल में choreographer और डारेक्टर रेमो डुसूजा की पतनी लीजेल डुसूजा ने भी अपनी transformation वाली तस्वीर शेयर किया उन्होंने अपना 40 kg वजन कम किया है उन्होंने ये वजन intermittent fasting और weight training workout के जरीए कम किया उन्होंने सिर्फ घर का खाना खाया वदिन में 18-20 घंटे तक intermittent fasting करती थी वहीं अब बात कर लेते हैं बॉलिवुड आक्टिवर इमरान हार्शमी की इमरान ने हाल में अपनी कई तस्वीरें और विडियो शेयर कियें ये उनकी workout विडियो और तस्वीरे थी जिसमें उनके transformation को साफ देखा जा सकता है कई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इमरान हाशमी ने ये transformation film Tiger 3 के लिए किया है फिल्म में उनकी और सर्मान खान के बीच fight sequence है वहीं दूसरी और comedian और laughter queen के नाम से popular भारती सिंग ने भी अपना 15 किलो वजन कम किया है भारती ने हाल ही में ये मीडिया के सामने बताया कि उन्होंने सिर्फ intermittent fasting के जरीए इतना वजन कम किया है शेहनास को तो सब ही जानते हैं बिग बॉस 13 फेम और लाखो दिलों की धड़कन शेहनास गेलाच सबसे popular actress में से एक है बिग बॉस 13 से बाहर निकलने के बाद उन्होंने अपनी फिजीक पर काफी काम किया और 10 से 12 किलो वजन घटाया उनका transformation देख फैन्स काफी इंप्रेस हुएं 1989 में रिलीज अक्ट्रेस भागिश्री और सल्मान खान के फिल्म मैंने प्यार किया तो आप सबको याद ही होगी इस फिल्म में प्रेम और सुबन की जोड़ी को सबने बहुत पसंद किया और आज भी इस जोड़ी को साथ में देखनी के लिए लोग इंतजार कर रहे हैं लेकिर भागिश्री ने फिल्म इंडस्ट्री से एक लंबा ब्रेक लिया था जिसके बाद भागिश्री अप अच्छे प्रोजेक्ट के साथ गमबैक करना चाहती है उन्होंने मैंने प्यार किया के साथ अपने करियर के शिर्वात की भागिश्री ने अपने परिवार की देख भाल करने के लिए जल्द ही फिल्म इंडस्ट्री छोड़ने का फैसला किया जबकि सल्मान ने काम करना जारी रखा और सालों तक कई हिट फिल्में दी आपको बता दे कि भागिश्री ने हाल ही में कंगनरन और स्टारर खलाईवी से आक्टिंग की दुनिया में कमबैक किया है लेकिन जब भागिश्री से पूछा गया कि वो वापिस सल्मान के साथ कब काम करेंगी तब भागिश्री ने क्या कहा आएए आपको दिखाते हैं इस रिपॉट में भागिश्री का मानना है कि सल्मान के साथ दुबारा काम करने की उमीद ना के बराबर है खबरों की माने तो भागिश्री का कहना है कि वो सल्मान खान से लंबे समय से नहीं मिली है लेकिन सब जानते हैं सलमान अभी यंग हेरोईनों के साथ काम कर रही है इसलिए भागुश्री का कहना है कि मुझे नहीं पता कि हम दोरों के साथ काम करने के लिए कौन सी स्क्रिप्ट आएगी आपको पता दे कि सलमान को अकसर फिल्मों में उनकी opposite काम करने के लिए बहुत छोटी उम्र की फीमेल आक्ट्रिस को लाने के लिए आलोचनाओ का सामना करना पड़ता है फिल्म राधे और मोस्ट वांटिड भाई में उनकी लेटिस्ट को आक्ट्रेस दिशा पतानी थी जहां सलमान 55 साल के हैं वही दिशा 29 साल की हैं सलमान की ओपिस्ट अनुष्का शर्मा सोनम कपूर जाकिलिन फनान्डिस जैसी कई फीमेल आक्ट्रिस काम कर चुकी है भागिश्री ने कंगना के साथ थलाईवी में काम किया फिल्म में भागिश्री के परफॉर्मेंस की भी काफी सरहाना की गई उन्होंने बताया कि सेट पर उनके साथ किस तरह का व्यवहार और सम्मान किया जाता था उन्होंने इस बात की भी सरहना की कि कैसे कांगना सेट छोड़ने से पहले हमीशा उन्हें प्यार से गुडबाई कहती थी अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि सल्मान और भागिश्री साथ में काम करेंगे या नहीं फिलाल आपको दिखाते हैं सल्मान कहां कर रहे हैं खतरनाक आसाधारन आक्शन स्टन्ट सल्मान खान और काट्रीना कैफ इस समय आस्ट्रिया में है और अपने आने वाली फिल्म स्पाइट फ्रिलर ट्राइगर थी के लिए आक्शन सीक्विंस की शूटिंग कर रहे हैं सल्मान और कुट्रीना पर आस्ट्रिया में कुछ खतरनाक आसाधारन आक्शन स्टंट करते वे तिखाई देंगे आस्ट्रिया से एक सूत्र ने कहा कि टाइगर थ्री आस्ट्रिया को पहले की तरह पेश करेगी और यश्राज फिल्म्स ये सुनिश्चित कर रहा है कि वे देश को सबसे शानदार तरीके से पेश करें सल्मान और कट्रीना कुछ ऐसी जगाओं की शूटिंग करेंगे जो देश में पहले कभी नहीं देखी गई है सूत्र ने साजह किया कि फिल्म के निर्देशक मनीश शर्मा के पास टाइगर थ्री के लिए एक भव्य द्रिश्टी है और आस्ट्रिया फिल्म में टाइगर और जोया की यात्रा और मिशिन के लिए एक आदर्स प्रिश्ट भूमी प्रस्तुत करता है अब वहीं बात करते हैं सबके पसंदीदा गुड़ू भाया की यानि कि अभी नेता अली फजल की जो कर रहे हैं एक आगमी बिना सीशक वाली साइन्स फिक्षिन लगू फिल्म की शूटिंग जिसे हाली वे चार दिनों के लिए मुंबई में फिल्म आया गया था आए देखते हैं रपोर्ट फिल्म का लेखन और निर्देशन कारगो की निर्देशक आरती कदव नहीं किया है उनकी पिछली लगो फिल्म 55 किलोमेटर प्रती सेकंड थी जिसमें रिचा चट्धा मुख्य भूमेका में थी अली ने कहा कि आरती के साथ सहयोग करना एक अदभूत अनुभव रहा है मुझे वास्तव में उनके साथ शूटिंग करने में बहुत मज़ा आया और मुझे लगता है कि वो जो करती हैं उसमें वो बेहत प्रतिभाशाली है उन्होंने आगे कहा कि हमने मुंबई में सिर्फ चार दिनों के अंतराल में पूरी फिल्म की शूटिंग की काश में लगू फिल्म के बारे में और अधिक सांजा कर पाता लेकिन पहले अधिकारिक घोशना की प्रतिक्षा करें फिल्म के बारे में विवरन अभी भी गुप्त रखा गया है तो जल्दी ये फिल्म आपको OTT प्लाटफॉर्म्स पर देखने को मिलेगी अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि फिल्मों में आने से पहले क्या काम करती थी तापसी पन्नू आएए जानते हैं तापसी ने तेलगोद तमिल, मल्यालम और हिंदी फिल्मों में काम किया है फिल्मों से पहले तापसी नुस सौफटवर पेश्वर के रूप में काम करती थी मौड्लिंग करियर के समय उन्होंने विज्यापनों में भी काम किया है इसके लिए तापसी को 2008 में पैंटलून फेमिना मिस्स फ्रेश फेस और साफी फेमिना मिस्स ब्यूटिफुल स्किन के रूप में किताब जीते हैं मॉडलिंग के साथ एक संग्षिप्त कार्याले के बाद तापसी रागवेंद रौय दारा निर्देशे 2010 में बनी तेलगू फिल्म जुम्बा मड़ी नान्दा के साथ अपने अभिना करियर की शुरुवात करी थी तापसी ने चिश्मे बदूर फिल्म से हिंदी सिल्मा में आगास किया था बेवी और पिंग से उन्हें सरहाना मिली तापसी का जन एक सिख परिवार में हुआ और वो दिल्ली की रहने वाली है अब बिना कुछ किये राकी सावंत कॉंट्रोवर्सी में आ जाए ये तो हजम करपाने वाली बात नहीं है लेकिन यहाँ इस बार मामला थोड़ा अलग है आईए देखते हैं क्या है पूरा मामला और राकी एक बार फिर कैसे आ गएं कॉंट्रोवर्सी के घेरे में एंटरवर्सी की ड्रामा कूइन राकी सावंत ने बिना बात के अपना नाम घसीटे जाने पर रियाक्ट किया है राकी सावंत को उनके एंटरवर्सी के लिए जाना जाता है और वो अकसर सुर्खियों में बनी रहती है लेकिन इन दुनों राखी सावंद के कुछ ना करने के बाब जूत वे हेडलाइन्स में बनी हुई है पंजाब की सियासत में राखी सावंद का नाम गूज रहा है जहां आम आदमी पार्टी के नेता राखव चट्धा ने कॉंग्रिस नेता नवजोज सिंग सिध्धू को पंजाब की राजनीती का राखी सावंद के डाला नेताओं के वार पलत वार में राखी सावंद का नाम जिस तरह से घसीटा गया है उसे लेकर कई तरह के रियाक्शिन्स देखने को मिल रहे हैं रामा कुीन राखी सावंद ने बिना बाद के अपना नाम घसीटे जाने पर काफी हंगामा किया है राकी सावंत ने इंस्टा पर पोस्ट में अपने नाम पर हो रही राजनीती का जिक्र किया है राकी सावंत ने एक ट्विटर पोस्ट का स्क्रीन शॉट सांजा किया है जिसमें रितेश नाम के शक्स ने ट्वीट किया है अपने ट्वीट में शक्स ने रागव चधा, पंजाब कुलिस, कॉंग्रेस, साम आदमी पार्टी, बीजेपी को टाक करते हुए लिखा है कि अपनी राजनी तिक फाइदे के लिए किसी की छवी मत बिगाड़ो तो इसे के साथ आज के entertainment segment में बस इतना ही आप देखते रहिए News World India